परिचय अजे, तुम क्या पढ़ रहे हो? मैं अपनी रसाइन विज्ञान की पाटे पुस्तक पढ़ रहा हूँ अर्जुन, पैंसिल को स्वीच में मट डालना, तुम्हें बिजली का जटका लग सकता है बिजली का जटका? लेकिन क्यों? पैंसिल तो लकड़ी और ग्रेफाइट की बनी होती है, और ये दोनों ही विद्युत के कुछालक है अर्जुन, तुम्हें पता होना चाहिए कि ग्रेफाइट एक अधातु है, लेकिन यह विद्युत का सुचालक है हम्, मुझे तो इस बात का पता ही नहीं था ठीक है, मैं तुम्हें एक प्रयोग के माध्यम से यह दिखाता हूँ जब हम सुईच ओन करते हैं, तो मल्टी मीटर विद्युत धारा का प्रवा प्रदशित करता है इससे पता चलता है कि ग्रेफाइट से होकर विद्युत धारा प्रवाहित हो सकती है इसलिए ग्रेफाइट विद्युत का सुचालक है अचे, अब मैं ये बात समझ गया और अब मैं इस बारे में और अधिक जानना चाहता हूँ ग्रेफाइट कार्बन का एक अपर रूप है कार्बन आवर्त तालिका के पी ब्लॉक का एक तत्व है इस बारे में और समझने के लिए पहले हमें P-Block के तत्वों का अधियन करना होगा चात्रो, आज हम P-Block के तत्वों के बारे में अधियन करेंगे उद्धिश्य इस पाठ के अन्त में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे पी ब्लॉक के तत्वों को परिभाशित करना अक्रिय युग्मों प्रभाव को परिभाशित करना समुह तेरा के तत्वों को समझना समुह तेरा के तत्वों के भौतिक तथा रासायनिक गुण धर्मों को विशलेशित करना बौरान के असंगत वहवार की व्याख्या करना, बौरान के योगिकों का विशलेशन करना, समौ 14 के तत्वों को समझना, समौ 14 के तत्वों के समानने अभिलक्षणों का वढ़न करना, समौ 14 के तत्वों के भौधिक एवं रासाइनिक गुण धर्मों का विशलेशन करना, कारबन के अपर रूपों को जानना, कारबन तथा सिलिकॉन के कुछ महतपून योगिकों का विशलेशन करना, परिभाषा आवर्द तालिका में समौ 13 से 18 तक के तत्व सामोही करूप से P-Block तत्व कहलाते हैं, बोरौन, कारबन, नाइट्रोजन, आक्सीजन, फ्लोरीन तथा हिलियम इन समौहों के शीर्ष हैं, इन तत्वों का सामानने इलेक्ट्रोनी विन्याज NS2NP एक से छे होता है, इनमें इनके वहतम कोश के P कक्षकों में अंतिम इलेक्ट्रोन होता है, किसी P-Block तत्व द्वारा प्रदर्शित अधिक्तम आक्सीकरण संख्या, संयोजी इलेक्ट्रोनों की कुल संख्या के समान होती है, अधिक्तम आक्सीकरण संख्या, समौहों आक्सीकरण संख्या कहलाती है, अक्रिय युग्म प्रभाव अक्रिय युग्म शब्द को सबसे पहले नेविल सिड्विक द्वारा प्रस्तावित किया गया, अक्रिय युग्म प्रभाव वाहितम इलेक्ट्रोनों की पारगमन पश्चाद धाथूं की योगिकों में अन्यायनी कृत या बिना साजह हुए बने रहने की प्रवृत्ती होती है, अक्रिय युग्म प्रभाव शब्द को प्राया आक्सीकरण अवस्थाओं के बढ़ते इस्थाइद्व के सम्मंध में उप्योग किया जाता है, जो समुहों 13, 14, 15 तथा 16 के गुरुतर तत्वों के लिए समुहों सेयों जक्ता से दो कम होती है। समुह 13 के तत्व बोरौन परिवार गुणों में बोरौन परिवार के तत्व ब्रिहद भिन्नता प्रदशित करते हैं। बोरौन एक प्रारूपिक अधातु है, एलूमिनियम एक धातु है, परंदु इसके अनेक रासायनिक गुण धर्म बोरौन के समान है। गेलियम, इंडियम तथा थैलियम गुण धर्मों में लगभग पूर्णता धातु हैं। समुह 13 के तत्वों का बाहे इलेक्रोनिक विन्याज एनिस की पावर दो, एनपी की पावर एक होता है। बोरौन और एलूमिनियम में नॉबल गैस कोर होती है। गेलियम और इंडियम में नॉबल गैस तथा 10D इलेक्रोन होते हैं। ठेलियम में नॉबल गैस तथा 14F इलेक्रोन और 10D इलेक्रोन कोरे होती हैं। परमानविक त्रिच्या समुए में नीचे जाने पर परमानविक त्रिच्या बढ़ती है। जबकि GA की पर्माणविक त्रिजिया 135 पिको मीटर, AL की पर्माणविक त्रिजिया 143 पिको मीटर से कम होती है। ऐसा इसलिए होता है क्यूंकि गेलियम में उपस्थित अतिरिक्त 10D इलेक्ट्रोन पढ़े हुए नाप की आवेश की तुल्ला में बाहे इलेक्ट्रोनों पर दुरलब परिरक्षन प्रभाव डालते हैं। आइनन एंथेल्पी इसका मान समु में नीचे जाने पर क्रमिक रूप से नहीं घड़ता। बोराउन से अलियूमिनियम तक कमी आकार में बढ़ोत्री के कारण होती है। एल्यूमिनियम से गैलियम तक व्रिथी आइनन एंधेलपी में आसान तत्ति के कारण होती है। इंडियम से थैलियम तक व्रिथी डी और एफ इलेक्ट्रानों की अक्षमता के कारण होता है, जिनका परिरक्षन प्रभाव दुल्लब होता है। समु तेरा के तत्वों के भौतिक गुण धर्म तत्वों का क्वतनांग समु में नीचे जाने पर घड़ता है। तत्वों का गलनांग समु में नीचे जाने पर पहले घड़ता है और बात में पढ़ता है। बोरॉन में सर्वदिक विद्धत रनात्मक्ता होती है। अल्यूमिनियम से थैलियम तक विद्धत रनात्मक्ता बढ़ती है। बोरॉन एक अधातु है, जबकि एल्यूमिनियम, गैलियम, इंडियम, थैलियम धातु हैं। समु तेरा के तत्वों के रासाइनिक गुण धर्म वायू के प्रती अभिक्रिया शीलता। बोरॉन क्रिस्टिलिये सौरूप में वायू के साथ अभिक्रिया नहीं करता। पर ऑक्साइट की पतली परत बन जाती है, जो और अधिक्षय होने से धातु को रोकती है। अक्रिस्टलिये पॉरॉन तथा अल्यूमिनियम धातुएं वायू में गर्म करने पर B2O3 और Al2O3 बनाती हैं। उचे तापमान पर डाई नाइट्रोजन के साथ वे नाइट्राइड बनाती हैं। अमल एवं क्षार के प्रती अभिक्रिया शीलता। बोरॉन अमल और क्षार के साथ सामान तापमान पर भी कोई क्रिया नहीं करता। अल्यूमिनियम उभै धर्मी कुण प्रदशित करता है और खनिज अमलों पर एवं जाली एक्षारों में खुल जाता है। अल्यूमिनियम तनों S.C.L. में घुल जाता है और हाइडोजन निश्का सित करता है। हैलोजनों के प्रती अभिक्रिया शीलता। बोरॉन परिवार के तत्व हैलोजन से क्रिया करके ट्राइ हैलाइट बनाते हैं। बोरॉन का असंगत वहवार। कुछ धात्विक गुण होने पर भी बोरॉन एक अधातु है। इसमें धनविद्ध्यती गुण होता है। बोरॉन त्री संयोजक योगिक बनाते हैं। ये NaOH, Willian के साथ उबालने पर हाइडोजन को मुक्त करता है। बोरॉन के बाइनरी योगिकों को बोराइट्स के नाम से भी जानते हैं। बोरॉन ट्राइफ्लोराइट लुईस इक्षारों जैसे की NH3 के साथ आसानी से अभिक्रिया करके बोरॉन के परिताह अज तक पूण करता है। बोरॉन के कुछ मेदपूण योगिक बोराइक्स इसे सोडियम टेट्रा बोरेट डेका हाइडरेट भी कहते हैं। ये इस प्रकार पाया जाता है कि इसमें चतुष केंद्रिये इकाईयां B4, O5, OH4 की घात दो होती हैं। आता इसका सूत्र Na2, B4, O5, OH4, RH2O होता है। क्रिस्टलिये बोरेक्स ठंडे पानी में कम गुलनशील होता है, लेकिन ये गर्म जल में शीद्र गुलनशील होता है। जब बोरेक्स को गर्म किया जाता है, तब इससे जल के अणूं का निश्कासन होता है। और गर्म किये जाने पर ये एक पार दर्शी द्रव में परिवर्तित हो जाता है, जो कांच के समान एक ठोस में परिवर्तित हो जाता है, उसे बोरेक्स मन का कहते हैं। आर्थोबोरिक अमल यानि H3BO3 को बोरिक अमल भी कहते हैं, 100 डिग्री सेल्सियस पर गर्म करने पर ये मेटाबोरिक अमल HBO2 बनाता है, मेटाबोरिक अमल को जब 140 डिग्री सेल्सियस पर गर्म किया जाता है, तो ये पाइरोबोरिक अमल यानि H2B4O7 बनाता है, जिसे जब उच तापान पर गर्म किया जाता है, तो B2O3 बनाता है, आर्टोबोरिक अमल एक दुर्बल अमल है, लेकिन ये एक पॉली हाइड्रिक अलकोहल की उपस्तिती में रणाइनी जटिल पोरोस्पाइरेनिक अमल बनने के कारण प्रबल एकलक्षारिये अमल के रूप में कारे करता है, और H धनायन मुक्त करता है, उधारण आईए एक उधारण देखते हैं, क्या होता है जब बोरेक्स विलियन को अमली करित और बोरिक अमल को गर्म किया जाता है, आईए समाधान देखते हैं, जब बोरेक्स विलियन को अमली करित किया जाता है, तो बोरिक अमल को गर्म किया जाता है, तो बोरोन से सक्वी ऑक्साइड बनता है, बोरोन तथा एलियूमिनियम तथा इनके योगिकों के उप्योग बोरोन का प्रियोग बहुत से सफाई के उत्पाधूं, डिटरजेंट और विरंजकों में किया जाता है, कांच और सिरमिक बनाने में इसका प्रियोग किया जाता है, बोरो सिलिकेट कांच में तापिये आगात के प्रती उत्तम प्रतिरोध होता है, बोरॉन, फिलामेंट प्रकाश के रूप में और उच्छ सुद्रिड सामगरियां वेमानी की संदचनों में उप्योग किये जाते हैं बोरॉन, कार्बाइट शील्ड का प्योग नाभी किये रियक्टरों में नेंतरक छड़ों के रूप में किया जा सकता है कम खनत्व तथा सुद्रिड़ता, एल्यूमिनियम को विमान, हलके भारवाले वाहन तथा सीरियां बनाने के लिए आदर्श सामगरी बनाते हैं सक्षारण, प्रतिरोधी तथा कम खनत्व के कारण इसका उप्योग हरित ग्रिहों एवं खिड़कियों के फ्रेमों में किया जाता है उश्मा का अच्छा सुचालक होने के कारण इसका उप्योग बॉयलरों, कुकरों और पकाने के अन्यपरतनों में किया जाता है आसान धलाई, अलुमिनियम को बेपदार्थों के डिब्बों तथा छट डालने वाली सामगरी का अच्छा घटक बनाती है समौ 14 के तत्व कार्बन परिवार कार्बन मानव शरीर में दूसरा सबसे प्रचुर तत्व है ये प्रिथवी की भूपरपटी में प्रती मिलियन लगभग 320 भाग के रूप में बहुता यस से पाया जाता है ये सौतंत्र अवस्था में हीरा, ग्रेफाइट और कोईले में मिलता है सिलिकॉन प्रिथवी की भूपरपटी पर पाया जाने वाला दूसरा अती पाहुलित तत्व है और प्रकृती में सिलिका और सिलिकेट्स के रूप में उपस्तित है जर्मेनियम केवल सुक्षम मादराओं में ही उपस्तित रहता है तिन मुक्यता गैसिटेराइट यानी SNO2 के रूप में पाया जाता है लेड मुक्य रूप से गैलेना पी बी एस के रूप में मिलता है समुह 14 के तत्वों के सामान ने अभी लक्षान Electronic Vinyas कार्बन परिवार का सहयोचकता कोश Electronic Vinyas NS वर्ग, NP वर्ग होता है इस परिवार के तत्रूं के Electronic Vinyas की आंतरिक क्रोड या कोर भिन होती है सहसयोचक द्रिजीया कार्बन से सिलिकौन तक सहसयोचक द्रिजीया में उलेखनी वृद्धी होती है इसके पश्चाद सिलिकोन से सी से तक त्रिज्या में आंशिक बढ़ोत्री होती है। ऐसा इसलिए होता है क्यूंकि गुरूतर सरदस्यों में पूर्ण पूरित D और F कक्षक उपस्दित होते हैं। आइनन एथेलपी समू में नीचे जाने पर आइनन एथेलपी घड़ती है। समू 14 के तत्वों की प्रथम आइनन एथेलपी के मान समू 13 के संगत तत्वों की अपेक्षा अधिक होते हैं। विद्ध रनात्मक्ता छोटे आकार के कारण समू 14 के तत्वों की विद्ध रनात्मक्ता का मान समू 13 के संगत तत्वों की विद्ध रनात्मक्ता के मान से थोड़ा अधिक होता है। सिलिकॉन से सीशा तक तत्वों की विद्धुत रनात्मक्ता का मान लगभग समान होता है। समू 14 के तत्वों के भौतिक गुण धर्म समू में नीचे जाने पर धात्विक लक्षन बढ़ता है। कारबन और सिलिकॉन में व्रिहद आणविक जालक से तिन और सीशे में व्रिहद धात्विक जालक तक संदचना गत परिवर्तन होता है। समों में नीचे जाने पर आबंधन में सह संयोजी से धात्विक तक परिवर्तन, गलनांक, कोथनांक तथा प्रथम आयनन उर्जा में घटोतरी का कारण बनता है. समो में नीचे जाने पर बढ़ता धात्विक गुण, घनत्व तथा चालकता में सामानि व्रिद्धी का कारण बनता है समो 14 के तत्वों के रासाइनिक गुण धर्म ऑक्सीजन के प्रती अभी क्रिया शीलता समो 14 के सदस्से ऑक्सीजन की उपस्तिती में गरम किये जाने पर आक्साइड बनाते हैं ये मुख्यता दो प्रकार के आक्साइड पाते हैं मोनो आक्साइड तथा डाय आक्साइड इनके सूद्र म, ओ और म, दो हैं उच्च ऑक्सीकरण अवस्था में आउक्साइड निम्न अवस्था वाले आउक्साइड की तुलना में अधिक अमलिये प्रकृती के होते हैं। जल के प्रती अभी क्रिया शीलता, कार्बन, सिलिकन तथा जर्मेनियम जल के द्वारा प्रभावित नहीं होते हैं। तिन जल के साथ अभी क्रिया करता है और डाइउ ऑक्साइड तथा हाइडरोजन कैस बनाता है। रक्षात्मक ऑक्साइड परत पनने के कारण सीथा जल से अप्रभावित रहता है। कार्बन का असंगत वहवाहार कार्बन का प्रयोग मुख्यता इंधन के रूप में प्रयोग्त किया जाता है और ये एक अच्छा तनुकारक है धातु कर्म प्रक्रियाओं में मध्यम विद्युत धनात्मक्ता वाली धातुओं को उनके ऑक्साइट अयसकों से कार्बन द्वारा अपचाहित करते हुए निशकर्शित किया जाता है उच्छ तापमान पर उच्छ वैद्द धनात्मक धात्वों के आकसाइट कार्बन से अभिक्रिया करके संगत कार्वाइट बनाते हैं कार्बन में अन्य पर्माड़ों के साथ सह संयोजक बंध द्वारा जुलकर लंबी श्रंखला या वले बनाने की प्रवरित्ती होती है कार्बन के अपर रूप ग्रेफाइट ग्रेफाइट में प्रते कार्बन पर्माड़ों तीन अन्य कार्बन पर्माड़ों से जुड़कर SP2 संकरण त्वारा दुईतलिये शटकोणिये वले संदचनाएं बनाता है इन दोनों पर्तों के मथे अकर्शन बल होता है इसलिए ग्रेफाइट मुलाइम होता है और चाकू से काटा जा सकता है प्रतेक परत को अन्य पर खिसकाया जा सकता है जिससे ये चिखना बनता है और शुश्क इसनेहक के रूप में उप्योग किया जा सकता है ग्रेफाइट में प्रते कार्बन परमाणूं एक स्वातंत्र इलेक्टॉन रखता है जो इसकी चालगता के लिए उत्तरताई होते हैं हीरा हीरे में प्रते कार्बन परमाडों SP3 संकरन त्वारा अन्य चार कार्बन परमाडों से जड़ा होता है और तिरी विमिये कठोर सनचना बनाता है कार्बन परमाणों के छोटे होने के कारण वे निकट आबध क्रिस्टलिय सनचना बनाते हैं और कठोर हो जाते हैं तथा हीरे को अब घर्शक के रूप में उप्योग किया जाता है हीरे में कार्बन के पर्माणों में कोई भी स्वातंत्र इलेक्ट्रॉन नहीं होता है इसलिए ये विद्युत का कुछ अलग है फुल रीन्स कार्बन का एक अन्य अपरूप फुल रीन्स है जिसमें एक अनू में 60 या 70 या 84 कार्बन पर्माणों होते हैं ये पिंजरे नुमा अनू फुटबाल की सनचना जैसी आकरिती लिए होते हैं इनका प्रयोग अत्यंत उच्छ ताप पर इसनेहक की तरह किया जा सकता है इनमें बिलकुल निम्न ताप पर भी अतिचालकता का गुन होता है उच्छ तन्य सुद्रिर्टा वाले भारहीन तंतूं के निर्माण में इनका उप्योग किया जाता है कार्बन के कुछ महदपूर्ण यौग एक कार्बन मोनो आकसाइड कार्बन मोनो आकसाइड सामानेताप पर सांद्र H2SO4 पर फार्मिक अम्र को मिलाने से बनता है इस तरह विर्चित कार्बन मोनो आकसाइड को कास्टिक सोडा विलियन से गुजारा जाता है और फिर P2O5 पर से प्रवाहित करते हुए शुष्क किया जाता है इसे आकसेलिक अम्र के साथ सांद्र सल्फियोरिक अम्र की क्रिया द्वारा भी बनाया जा सकता है कारबन मोनो आकसाइड एक रंग हीन देहनशील कैस है ये एक हुदासीन आकसाइड है परणतु उच्छ दाब और उच्छ ताब पर येक अम्लिये आकसाइड की तरह वेवाहर करती है कार्बन मोनो आक्साइड आक्सिकारक तथा अपचायक दोनों रूपों में क्रिया कर सकते हैं कार्बन मोनो आक्साइड में कार्बन की आक्सिकरन संख्या जमादो होती है कार्बन डाई आक्साइड कार्बन डाय ओक्साइड को केल्शियम कार्बोनेट पर तनू हाइड्रो क्लोरिक अम्ल की अभी क्रिया द्वारा बनाये जाता है कार्बन डाय ओक्साइड एक अम्ली ये ओक्साइड है तथा दीकशार की ये अम्ली की तरहा क्रिया करती है और दो प्रकार के लवन बना सकती है उचताप पर कार्बन डायोकसाइड एक आक्सी कारक के रूप में कारी कर सकती है सिलिकॉन के कुछ महतपून यौगेक सिलिकन डायोकसाइड सिलिकन डायोकसाइड का दूसरा नाम सिलिका है ये अनेक क्रिस्टल सनचनात्मक रूपों जैसे क्वार्स, क्रिस्टलो बेलाइट तथा ट्राइडाइमाइट में मिलता है। सिलिकन डाइऑकसाइड एक सहसंयोजग तरीविमिय जालक युक्तिठोस है, जिसमें प्रत्यक सिलिकॉन परमाणूं चतुष भल किये रूप में चार आउकसीजन परमाणूं से सहसंयोजित बंधित रहता है। सिलिका अपने सामाने रूप में अति उच्छ सिलिकॉन ऑकसीजन बंध एठेलिपी होने के कारण लगभग अनअभिक्रियाशील होता है। ये HF और NAOH से क्रिया करता है। कॉर्ज का विस्तरित उप्योग दाप विद्योत पदार्थ के रूप में होता है। सिलिका जल कवप्योग शुषकन करमक तथा उत्प्रेरक के रूप में होता है। सिलिकेट की मूल सनजनात्म किकाई SIO4, 4- है जिनमें सिलिकॉन पर्माणू, 4 आकसीजन पर्माणूं से चतुष भलक के रूप में बंधित रहता है। प्रकृती में बड़ी मात्रा में सिलिकेट खनेज पाए जाते हैं जैसे फेल्डस पार, जियोलाइट, श्वेत अबरग और एसपेस टस। जब सिलिकेट इकाईयां आपस में मिलती हैं तो श्रंकलित वलय परतिया तिरी विम्य सनचना बनाती हैं। मनिश्य द्वारा निर्मित दो महतपूर सिलिकेट काँच तथा सिमेंट हैं। क्या आप जानते हैं। कारबन मनुश्य को लगभग 3750 इसापूर्व से ग्यात है। कांसे के निर्माण हितू तांबे, जस्ते एवं टिन अयसकों को अपचाइद करने के लिए कारबन का पहली बार उप्योग मिस्र तथा सुमेर सभिताओं के लोगों द्वारा किया गया। बोरॉन सभी हरित पादबों का अनिवारे पोशकतत्व है। कारबन का गलनांक और उर्धु पातन बिंदु सभी तत्वों में सरवाधिक लगभग अठावन सो डिग्री केल्विन होता है। ब्रहमाण में बोरॉन के परमाणू अंत्रिक्ष किरन संगट्टों द्वारा ना भी किये सनलेयन के कारण निर्मित हुए हैं। ब्रहमाण में अधिकांश बोरॉन का निर्माण हमारे सौर मंदल बनने से पहले इसी प्रकार हुआ। सारांश आए हमने जोख सीखा है उसे संक्षेप में दोराएं। आवर्ती सारणी में तेरा से अठारा समों के तत्वों को सामोहिक रूप से पी ब्लॉक तत्व कहते हैं। अक्रिय यूग्म प्रभाव वाहतम इलेक्ट्रानों की संक्रमन पश्चात धातूं की योगिकों में अन्याइनी कृत या बिनसाजा हुए बने रहने की प्रवृत्ती होती है। तेरा समों में बोरॉन एक अधातू है जबकि अल्यूमिनियम, गैलियम, इंडियम और थैलियम धातूं है। अल्यूमिनियम उभै धर्मी गुण प्रदशित करता है और खनिज अमलों एवं जली अक्षारों में घुल जाता है। कारबन मानव शरीर में दूसरा सबसे प्रचोर तत्व है। ये प्रित्वी की भू परपटी में प्रती मिलियन लगभग 320 भाग के रूप में बहुता यस से पाया जाता है। ये हिस्सोतंत्र अवस्था में हीरा, क्रेफाइट और कोईले में मिलता है। कारबन परमाणूओं में अन्य परमाणूओं के साथ सह संयोजग बंध द्वारा जुड़कर लंबी शरंखला या वले बनाने की प्रवरित्ती होती है। ये कौन शरंखलन केहलाता है। कारबन मोन आकसाइड एक उदासीन आकसाइड है, परन्तु उच्छदाब और उच्छदाब पर ये एक अमलिये आकसाइड की तरहा वहवाहार करती है। सिलिकन डाकसाइड एक सहसंयोजक त्रीविमिये जालक युक्तिठोस है, जिसमें प्रतेक सिलिकॉन परमाणूं चतुष फल की ये रूप में चार आकसीजन परमाणूं से सहसंयोजित बंधित रहता है। कर दो थे चार आकसाइड बंधित रहता है। कि ये देता है। झाल झाल